क्रिस्त में प्यारे भाई और बहनों और प्यारे बच्चों, आज हमारे मनन चिंतन का विषय संत लूकस का सुसमाचार अध्याय ग्यारह से है, संख्याएँ सैंतीस लेकर। ईसा के उपदेश के बाद किसी फरीसी ने उनसे यह निवेदन किया कि आप मेरे यहाँ भोजन करें, और वह उनके यहाँ जाकर भोजन करने बैठे। फरीसी को यह देखकर आश्चर्य हुआ कि उन्होंने भोजन से पहले हाथ नहीं धोए। यीशु ने उनसे कहा, तुम फरीसी लोग प्याले और थाली को ऊपर से तुम मांझते हो, परंतु तुम भीतर लालच और दुष्टता से भरे हुए हो। मूर्खों, जिसने बाहर बनाया क्या उसी ने अंदर भी नहीं बनाया? जो अंदर है उसमें से दान दे दो और देखो सब कुछ तुम्हारे लिए शुद्ध हो जाएगा। हम लोग जानते हैं कि फरीसियों के अनेक नियम हुआ करते थे और वह नियम के पालन में पक्के माने जाते थे। विशेष रूप से पवित्र वचन के आधार पर उन्होंने अनेक नियम यहूदी धर्म में लागू किया करते थे, और इतना कि कभी-कभी साबत के दिन जीना भी मुश्किल हो जाता था, फिर भी वे नियम के पक्के माने जाते थे। और यहाँ पर एक साधारण सा उदाहरण प्रभु देते हैं कि हम यहूदियों के नियम के अनुसार बर्तन को साफ करना विशेष रूप से एक, एक तरह से बहुत ही प्रामुख्यता से माना जाता था। लेकिन प्रभु उनसे सवाल करते हैं कि ना सिर्फ बर्तन को बाहर रूप से, बाह्य रूप से साफ रखने में हम लोग अपना पूरा सब कुछ ना लुटा दे, लेकिन वो उसे अंदर से भी साफ किया जाए। तुलना इंसान से है कि हम लोग हमारे बाह्य रूप से बहुत अच्छे दिखते होंगे, अच्छे दिखाने के लिए हम कोशिश करते हैं, लेकिन एक व्यक्ति का पहचान बाहरी रूप से जो वो दिखता है उससे नहीं होता है, लेकिन वह जो बातें कहते हैं, जिस एटीट्यूड से जीते हैं, और ये तमाम चीजें एक व्यक्ति का पहचान बन जाता है, व्यक्तित्व बन जाता है। और वही एक इंसान को अच्छा या बुरा करार कर देते हैं। अगर कोई व्यक्ति मधुर वाणी कहते हो, सबके साथ सम्मान के साथ बर्ताव करते हो, सबकी मदद करते हो, स्वतः सबके साथ वह जीने के लिए आतुर रहते हैं, तो इस प्रकार के एक व्यक्ति को हम लोग एक अच्छा इंसान मानेंगे। जरूरी नहीं है वह बहुत कीमती कपड़े पहने, जरूरी नहीं है कि वह बहुत बाहर दिखाने वाले, मतलब अपने आडंबर के साथ जिए, जरूरी नहीं है। इसके बावजूद भी एक व्यक्ति की अच्छाई या बुराई उनके अंदर से निकलने वाली इन तमाम चीजों से जुड़े हुए होते हैं। एक अच्छा इंसान जिन्हें हम अच्छे मानते हैं, जिन्हें समाज अच्छे मानते हैं, उनकी कुछ क्वालिटीज इस प्रकार के हम देखते हैं। वो मधुर भाषी होते हैं, अच्छी तरह से सबके साथ में उनका बर्ताव होता है, वो किसी को नीचे दिखाने की कोशिश नहीं करता है, किसी पर अत्याचार नहीं करता है, किसी को हानि नहीं पहुंचता, पहुंचाता है, किसी को ठेस पहुंचाने की कोशिश करता है। लेकिन जो व्यक्ति सबके साथ स्नेह के साथ, सम्मान के साथ जो पेश होते हैं, उस व्यक्ति को हम अच्छा इंसान कहेंगे। भले हम कितने भी कीमती कपड़े पहन लो, कितने भी अच्छे दिखने के लिए, दिखाने के लिए हम कोशिश ना करें, उसके बावजूद भी अगर हम किसी का किसी पर अत्याचार करते हैं, किसी को ठेस पहुंचाते हैं, किसी के ऊपर गाली गलौज करते हैं, किसी को नीचा दिखाते हैं, अगर इस प्रकार की भावनाएं, इस प्रकार का कार्य हमसे हो जाते हैं, तो भले हम कितने भी कीमती कपड़े पहन ले, हमें कोई अच्छा नहीं कहेंगे। प्रभु यही बात बहुत ही सरलता से हमारे सामने रखते हैं। बर्तन को बाहर से साफ कितने भी क्यों ना कर ले, जब तक वो अंदर साफ नहीं किया जाए तो उससे कोई फायदा नहीं होगा, क्योंकि जो भोजन हम उसमें डालते हैं, जो खाते हैं, उसकी सफाई अंदर कितना होता है, जितना होता है उससे ही, उसी से ही उसका ताल्लुकात रहता है। प्यारे भाई और बहनों, हम लोग जब प्रभु का वचन आज सुनते हैं, विशेष रूप से जैसे मैंने कहा, प्रभु ने तुलना हमारे जीवन से ही किया, इंसान से ही किया। कोशिश करें कि जो हमारे अंदर से जो बाहर निकलते हैं उस पर हम विशेष ध्यान दें। गिरे हुए को उठाने को, मुरझाए हुए को नया जीवन देने, जो दुर्बल है उन्हें बल देने, जो असहज है उन्हें ढारस बंधाने का कार्य करें। विशेष रूप से जब हम एक दूसरे के साथ में जब बर्ताव करते हैं, बातचीत करते हैं, इसी एक व्यक्ति का पहचान है। यही सब एक हर एक इंसान को अच्छा या बुरा बनाते हैं। प्रभु के वचनों को सुनते समय, समझने की कोशिश करते समय, अपने जीवन में लागू करने की कोशिश करते समय ये सब बातों का हम ध्यान रखें। प्रभु बाहर से हमारा न्याय नहीं करता है। हम किस प्रकार दिखे उससे उन्हें कोई ताल्लुकात नहीं है, पर हम किस प्रकार व्यवहार किए उससे उनका न्याय होगा, उससे ही उनका तमाम ताल्लुकात है। प्यारे भाई और बहनों, हम सहज बने। जिस तरह प्रभु हम सबको एक अच्छा इंसान बुलाने का न्योता प्रदान करते हैं, और जिस प्रकार वह कहते हैं जो अंदर से जो आती चीज़ से एक इंसान को अच्छा या बुरा बनाते हैं, हम विशेष रूप से हमारे जीवन में इस बात का ध्यान रखें। हमारा पहचान हम क्या खाए, क्या पिए, क्या पहने, उससे नहीं। हमारा पहचान हमारी बोली से है, भाषा से है, हमारे कार्यों से है। आइए प्रभु की आराधना करते समय, उनके सामने हमारी प्रार्थनाओं को रखते समय हम कोशिश करें हम नेकी के राह पर एक नेक इंसान बनकर, एक अच्छा इंसान बनकर प्रभु का सच्चा साक्षी बने।